अब फिर से एक नया केटियम बाइट लाइट कलोर्फ लाइट इस तरह का खरिदना है तो निचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसी लिंक से आप क्लिक करके आप यह में जवन पे से ओनलाइट मंगा सकते हो इसका जो बेटर लुक एंड लाइक जो केटियम का है वो एकदम बहुत बेश्ट पाफ़ामस दे रहा है रात को जब आप निकलेंगे तो अलग सा के टियम का पाफ़ामस दिखेगा तो हम इधर कैसे लगता है वो भी हम आपको दिखाएंगे वह किस तरह से लग रहा है उसका पूरा डिटल में हम आपको बताएंगे तब देख सकते कि हमन पूरा गेरेज है बढ़ा नहीं है चोटे से गेरेज में हम घर पे भी लगा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आता है परन आपके पास थोड़े कुछ इसके टूल होने चरूरी है तो इस तरह से हम इसका पूरा आगे का जो पड़का है वो निकाल देंगे उसके बाद जो से दिख रहें इसमें का जो वारीघ रिंग रिझा उसको अब ध्यान से पूरा वारिघ रिंग को करना है इस तरह से हमने इस तरह से फीक किया हुआ है उसके बाद थोड़े से ढली हम उसको कीन को वापस उस प्लग में ढल डेंगे । भी सिंगल सिंगल जो माइनस माइनस वो माइनस प्लस में आना चाहिए और जो दूसरा दो है वो माइनस प्लस को कटिंग करके लगाना है उसके बाद को फ्यामिकिक से फ्यामिकिक लगा कि उसके बाद हम हेल लाइट के राउन में लगा देंगे जो राइट साड है वो रेड है और दूसरी साड लिप साड में ब्ल्यू हम लगा दिया है उसके बाद जो मैंने आपको बुला था कि प्लस माइनस वाला जो है वो दोनों को ही एक साथ में उसको कनेक्ट कर देने हैं दोनों वायर को फिर इसको थोड़ी से डालने के बाद मैं आपको कैसे किस तरह से लगाना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा आप गर पे भी इसको कर सकते हो कोई जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसको दोनों को साथ में लेके इस तरह से अंदर डाल देना हो कि अभी मैं पुरा इसको हो कि पीक के वाइक को वन कर दिया मैंने दोना ही ब्लू एंड ट्रियर दोनों में ही जले गिए बलूप है है तो इस Hani लाइट को बोलते हैं एंज़ल लाइट यवाइक को लगाने के बाद इसकी आखे है इस तरह का लगता है लूप्प आता इसलिए हम इसको आंज़ेल लाइट बूलते हैं आपको खरीदना हो तो निचे डिस्कृप्शन में लिंक है वही से ही आप खृत के अपने लिए केटियाम के लिए मंगवा सकते हैं और प्लीज तो मेरे वीडियो बहुत मेनत बनाया तो आप इसको लाइक करें सस्क्राइब करें क्योंकि आपके यह से सपोर्ट सही हमारे चैनल आगे बढ़ेगा और नया वीडियो हम बनाते लाएंगे तो आप देख सकते हैं किस तरह का लूक आ रहा है और हमने आगे भी आपको पतायाता है कि बेश्ट लूक आता है